हेलो फ्रेंड्स, पिछली क्लास में हमने सीखा कि जेरंड है, जेरंड के क्या रोल हैं, जेरंड क्या काम प्ले करता है, कैसे बनता है। और इसमें हम नॉन फाइनाइट को आगे बढ़ाते हैं। आगे वाला जो इसका पार्ट है वो है Participle. इस क्लास में हम देखेंगे कि Participle क्या होता है, कैसे बनता है और क्या क्या इसके फंक्शन होते हैं। तो सबसे पहले अगर हम Participle की बात करें तो Participle होता क्या है। Participle बेसिकली वो वर्ड्स होते हैं जो एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों का काम करते हैं। किसी भी सेंटेंस में इनका जो रोल होता है वो एडजेक्टिव या एडवर्ब दोनों का होता है और इसी कारण इन्हें हम वर्बल एडजेक्टिव भी कहते हैं। क्योंकि वर्ब से बने हैं इसलिए इनको वर्बल एडजेक्टिव कहा जाता है। जैसे प्ले से बना प्लेइंग और प्लेड, सिंग से बना सैंग और संग। क्लियर? अब मैं कुछ एग्जाम्पल लेता हूं जो आपको क्लियर हो जाएगा कि Participle क्या होते हैं। जैसे अगर मैं कहूं ही केम लाफिंग, वह हंसता हुआ आया। क्लियर है फ्रेंड्स? इसमें जो वर्ब है, फाइनाइट वर्ब है, वो केम है, लेकिन जो लाफिंग है ये वर्ब से बना है, लाफ से बना है, आईएनजी फॉर्म लगा के बना है। और ये जो काम कर रहा है ये किसका कर रहा है? एडजेक्टिव का कर रहा है, सॉरी एडवर्ब का काम कर रहा है। ही केम लाफिंग, कैसे आया? हंसते हुए आया। क्लियर हो गई बात? तो ये क्या है? Participle. You looked worried, इसमें नोटिस करें इसमें Participle कहां है? वरीड। और another example, having taken food he slept, इसमें है हैविंग टेकन। ये जो अंडरलाइन पोर्शन है तीनों सेंटेंसेज में, ये क्या है? ये Participle है। बात क्लियर हुई? क्योंकि ये जो काम कर रहा है वो कहीं ना कहीं एडजेक्टिव या एडवर्ब का काम कर रहा है। अब इसमें अगर हम इनको देखें, जो Participle है वो कितने काइंड्स के होते हैं, उनको हम थ्री काइंड्स में कैटेगराइज करते हैं। सबसे पहला है हमारे पास Present Participle, दूसरा Past Participle और तीसरा Perfect Participle. काइंड्स है इनके three, present participle, past participle and perfect participle. बात क्लियर हुई friends? Present participle, past participle और परफेक्ट पार्टिसिपल। अब इसमें हम देखें सबसे पहले जो काइंड है इसका Present Participle. हम Present Participle की बात करें तो सबसे पहले हम देखें कि ये बनता कैसे है, Present Participle बनता कैसे है। ये जो बनता है ये वर्ब में, वर्ब की जो बेस फॉर्म होती है यानी जिसको हम फर्स्ट फॉर्म कह देते हैं, उसमें जब आईएनजी लगा दिया जाता है तो ये Present Participle का काम करती है। क्लियर? जैसे going, sitting, singing, playing etcetera. अब इसमें इनको अगर हम हिंदी में देखें तो हिंदी में हमें कौन सी चीजें मिलती हैं, सेंटेंस में जो वर्ड्स मिलते हैं लास्ट में वो कौन से मिलते हैं, इससे हम देख सकते हैं कि ये जो है इजीली हम देख सकते हैं कि ये किस तरह से इनको हम यूज करते हैं। जैसे कर, क्लियर, ते हुए, वाली, वाले, वाले एटसेट्रा। ये शब्द हमें इनमें मिल जाते हैं। जो हिंदी वाक्य हैं उनमें हमें ये शब्द मिलते हैं। और ये जो दिखाता है Present Participle, ये शो करता है कि जो कार्य है वो पूरा हो गया, जो वर्क है वो कंप्लीटेड, काम पूरा हो गया। क्लियर हुई बात फ्रेंड्स? यहां तक आपको समझ आया होगा Present Participle क्या है और कैसे बनता है। क्लियर? काम पूरा हो जाता है इसमें, और ये वर्ब में आईएनजी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाकर बनता है। और अगर हिंदी में देखें तो कर, ते हुए, वाली और वाले, ये शब्द हमें इसमें बाद में मिलते हैं। एक एग्जाम्पल लेंगे उससे क्लियर हो जाएगा। अब देखेंगे इसको, अगर एक एग्जाम्पल के माध्यम से देखें तो अगर मैं लूं hearing the noise the baby woke up. इस सेंटेंस को देखें friends, hearing the noise the baby woke up. अब इसमें एक चीज देखें, इसमें दो काम हो रहे हैं। हियरिंग the noise, शोर सुनकर, the baby woke up, बच्चा जाग गया। पहला काम हुआ शोर सुनने का, बच्चे ने शोर सुना और उसकी इमीडिएट एक्शन हुआ, क्या हुआ, उसकी इमीडिएट प्रतिक्रिया हुई कि वो जाग गया। अगर हम देखें तो इसका जो यूज हो रहा है, अगर हम यूज की बात करें Present Participle की, कहां हमें जरूरत पड़ती है, तो इसकी हमें जो जरूरत है जब एक काम समाप्त होते ही, एक कार्य समाप्त और दूसरा कार्य जो है वो प्रारंभ हो जाए। इस एग्जाम्पल के माध्यम से हम देखें, क्लियर। लेकिन एक चीज और है, इनमें जो डिफरेंस होता है दोनों एक्शंस में, वो इतना माइन्यूट डिफरेंस होता है कि हम उनको अलग नहीं कर सकते। मींस दोनों में डिफरेंस बिल्कुल ना के बराबर। एक काम पूरी तरह से समाप्त तो हो गया लेकिन पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ। क्लियर है बात? एग्जाम्पल आपको क्लियर हुआ? यस। अनदर एग्जाम्पल की हम बात करें, I found my baby crying. I found my baby crying. अब यहां पर फ्रेंड्स ये जो क्राइंग है इसमें Present Participle है, और इसमें जो हम एक चीज और नोटिस करें, इसमें जो काम हो रहा है क्या, I found मैंने पाया, क्या पाया, अपने बच्चे को क्राइंग करते हुए, रोता हुआ पाया। अब इसमें जो काम हो रहे हैं वो दो काम हो रहे हैं और दोनों एक साथ, अर्थात यहां हम क्या कह सकते हैं कि एक साथ दो कार्य इस सेंटेंस में। बात क्लियर हुई? अनदर एग्जांपल अगर हम लें, barking dogs seldom bite. Barking dogs seldom bite, ये एक प्रोवर्ब है बेसिकली कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं है। अब इसमें क्या है, इसमें पार्टिसिपल कहां है, Present Participle ये रहा बार्किंग।
यहां तो कार्य वाली कोई बात नहीं है। यहां पर ये जो काम कर रहा है, इसका जो फंक्शन है वो क्या है, ये जो डॉग्स है इसको क्वालिफाई कर रहा है। बार्किंग, बार्किंग क्या है, इस डॉग को क्वालिफाई कर रहा है, अर्थात ये एडजेक्टिव है और ये नाउन है। अर्थात यहां जो काम कर रहा है वो क्या कर रहा है, नाउन की विशेषता बताने का ये काम कर रहा है। क्लियर हुई बात? हम यहां देख सकते हैं, हमने तीन एग्जाम्पल लिए, इन तीनों एग्जाम्पल्स में जो काम है पार्टिसिपल का वो अलग अलग है। तो पहले एग्जाम्पल में जो काम था हमारे पास क्या था कि जब दो काम एक साथ हो, और कैसे काम हो कि एक काम समाप्त होते ही दूसरा कार्य शुरू हो गया। दूसरा यूज हुआ इसका जब एक साथ दो काम हो रहे हैं। और तीसरा यूज हुआ इसका कि जब नाउन की विशेषता बताई जा रही है। क्लियर? अब हम इसको देखें कि इसकी हमें यूज, इसकी जरूरत क्या पड़ती है पार्टिसिपल की, प्रेजेंट पार्टिसिपल की, यानी इसके यूजेस क्या हैं हमारे पास, क्या इसके यूजेस क्या हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले जो इसका यूज है वो है टू फॉर्म कंटिन्यूअस टेंस, यानी कि कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए प्रेजेंट पार्टिसिपल की जरूरत पड़ती है। अगर मैं यहां कहूं he is singing, तो इस सेंटेंस में देखिए यहां दो वर्ब हमें दिख रही हैं, एक इज है और एक सिंगिंग है। अब कई बार तो हम इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें फाइनाइट कौन सी है, नॉन फाइनाइट कौन सी है, और कंफ्यूजन ये हो जाता है कि हम पूरी को ही is singing दोनों पार्ट्स को ही हम क्या मान लेते हैं, फाइनाइट वर्ब मान लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। एक्चुअली जब जो वर्ब है वो मोर देन वन पार्टिकल से मिलके बनी हुई हो, जब वर्ब में एक से ज्यादा भाग हमें दिखाई दे रहे हैं, तो उसमें जो सबसे पहला पार्ट होता है, जो भी सबसे पहला पार्ट है वो फाइनाइट वर्ब है, और उसके बाद का जो भी पार्ट है वो नॉन फाइनाइट वर्ब है। कैसे? अगर देखें इसको हम यहां पर ही है सब्जेक्ट, इसको बदल दे, अगर हम आई आ जाए यहां पर तो बदलाव होगा I am singing, यहां होगा ना कि यहां। क्लियर हुई बात?
अगर यहां पर मैं टेंस बदल दूं, he was singing, तो यहां बदलाव हुआ, यहां नहीं हुआ। अर्थात ये जो सिंगिंग है ये क्या है, नॉन फाइनाइट वर्ब है। बात क्लियर हुई आपको? लेकिन यहां ध्यान रखने वाली बात यही है जो मैं इस माइन्यूट डिफरेंस को बता रहा हूं, इसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। अगर एक से ज्यादा सेगमेंट अगर हमारे पास वर्ब के मिल रहे हैं तो उसमें जो पहला वाला पार्ट है, पहला वाला सेगमेंट है, वो क्या होता है, फाइनाइट वर्ब होता है, और उसके बाद के जितने भी सेगमेंट होते हैं वो नॉन फाइनाइट वर्ब्स होती है। क्लियर? तो यहां पर इसको हम डिलीट कर दें क्योंकि यहां पर ये is finite है, नॉन फाइनाइट नहीं है। इसकी हम बात पहले कर चुके, अब हम इसको नहीं ले रहे हैं। बात क्लियर हुई? You will be playing, इसमें पार्टिसिपल कहां है? ये रहा प्रेजेंट Participle. क्लियर? तो पहला काम हुआ इसका to form continuous tense, means continuous tense को बनाने के लिए प्रेजेंट Participle की हमें जरूरत पड़ती है। दूसरा काम है इसका, क्या काम है इसका, कि ये जो काम करता है एडजेक्टिव का काम करता है, यूज्ड एज एडजेक्टिव। अब एडजेक्टिव का काम कैसे करता है भाई? ये जो काम कर रहा है विशेषण का काम कर रहा है। कौन? Present participle. Clear? जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, it was a tiring exercise. Clear? या इस सेंटेंस को मैं ऐसे भी कह दूं कि it was a tiring exercise, क्या हुआ? The exercise was tiring. इस देखें जरा, the exercise was tiring. अब यहां ये सेंटेंस या ये देखिए, दोनों के मीनिंग में तो कोई डिफरेंस नहीं है। टायरिंग क्या है? एक्सरसाइज है। क्लियर हुई बात? ऐसे इट से बना लें, डमी it से, या एक्सरसाइज को सब्जेक्ट रख के बना लें। दोनों ही सेंटेंसेस में ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो ये टायरिंग है ये क्या काम कर रहा है फ्रेंड्स, ये जो काम कर रहा है वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है। बात क्लियर हो गई? इसके बाद इसको हम देखें कि ये जो है इसका जो थर्ड यूज है वो क्या है। ये जो होता है प्रेजेंट Participle यूज होता है, ये जो कुछ हमारे पास स्पेशल वर्ब्स होती हैं उन वर्ब्स के बाद में यूज होता है, used after Some verbs. और कौन कौन सी वर्ब है इसमें? सबसे पहली है हमारे पास hear. Hear, see, feel, smell. See, feel, smell. कौन कौन सी है friends? Hear, see, feel, smell. इसके बाद आती है कैच, फाइंड, लीव एटसेट्रा। एक लंबी लिस्ट है, लेकिन यहाँ पे हमने कुछ वर्ब्स लिए हैं एग्जांपल दिखाने के लिए, शो करने के लिए कि ये जो वर्ब्स हैं, इन वर्ब्स के बाद अगर कोई फॉर्म आती है तो वो Present Participle की फॉर्म आती है। किनके बाद? इन वर्ब्स के बाद। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, <clears throat> यहां लिख देता हूं, चलो, आई सा हिम। अब देखें यहां क्या वर्ब आ गई है, ये सी यहां आ गई है। आई सा हिम, मैंने उसे देखा। अब यहां जो आगे वाला सेगमेंट है उस सेगमेंट में क्या आएगा फ्रेंड्स, जो लाफ है हमारे पास उसकी आईएनजी फॉर्म आएगी, यानी Present Participle यहां यूज होगा। क्लियर? अनदर एग्जाम्पल, देखें सेंटेंस को, he found you, उसने तुम्हें पाया। क्या पाया? स्टैंडिंग there, वहां खड़े हुए पाया। तो यहां जो वर्ब आ गई है फाइंड, ये रही फाइंड, इसी लिस्ट से थी, तो फाइंड के बाद हमें क्या लाना है? Present Participle लाना है। यहां तक क्लियर हुआ आपको? तो पहला यूज हुआ इसका कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए, दूसरा यूज हुआ एडजेक्टिव बनाने के लिए, और तीसरा यूज हुआ कि कुछ वर्ब्स के बाद Present Participle ही यूज होता है। क्लियर बात? यस। इसका नेक्स्ट यूज है टू कंबाइन टू सेंटेंसेस। दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हम Present Participle का यूज करते हैं। To combine sentences. Clear हुई बात फ्रेंड्स? यानी दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, Present Participle का हम यूज करते हैं। जैसे he came out of the office, he came out of the office He was smiling. इसमें दो सेंटेंस हैं, he came out of the office, कि वह ऑफिस से आया, और he was smiling, वो मुस्कुरा रहा था। अर्थात दोनों सेंटेंस को हम देखें तो वह ऑफिस से कैसे आया, मुस्कुराते हुए आया। अगर हमें इनको जोड़ना पड़े तो क्या हो जाएगा सेंटेंस हमारे पास जोड़ने के बाद, he came out of the office smiling. ये जो प्रेजेंट Participle है स्माइलिंग, इसने दोनों सेंटेंसेस को जोड़ दिया। Clear friends? इसका नेक्स्ट यूज क्या है? नेक्स्ट है ये जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है उसको रिप्लेस करने के काम आता है, यानी रिप्लेस सबऑर्डिनेट क्लॉज। यस, तो इसमें सबऑर्डिनेट क्लॉज को रिप्लेस करने के लिए इसका यूज किया जाता है। कैसे किया जाता है, मैं एक एग्जांपल लूं। The pen which is lying on the table is mine, कि जो पेन टेबल पे पड़ा है वो क्या है, मेरा है। तो फ्रेंड्स इसमें हम देखें सबऑर्डिनेट क्लॉज कहां है, which is lying, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज हो गई, और इस सबऑर्डिनेट क्लॉज को रिप्लेस करने का काम ये प्रेजेंट Participle कर देता है। कैसे रिप्लेस कर रहा है? अगर मैं सेंटेंस को कहूं the pen केवल लाइंग ले आए on the table is mine, तो इस सेंटेंस में ये जो पूरी क्लॉज थी इस क्लॉज को रिप्लेस कर दिया गया, और किससे रिप्लेस कर दिया गया, इस प्रेजेंट Participle से। क्लियर हुई बात? <clears throat> इसके जो 1 to 5 uses थे वो क्या थे आपको समझ में आ गए, सारे एक्सप्लेन कर दिए गए। अब इसके बाद आगे जो सेकंड पार्ट है Participle का, हम उस पे बढ़ते हैं, यानी Past Participle को। Past participle. Friends, past participle क्या होता है? ये एक्चुअली वर्ब की जो थर्ड फॉर्म है उसको यूज करके हम इसको बनाते हैं, और <clears throat> ये वर्ब की थर्ड फॉर्म से बनता है। क्लियर हुई बात? और दूसरी बात यह है ये कि इसमें जो कार्य होता है वो पास्ट में ही पूरा हो जाता है। इसकी पहचान क्या है कि इसमें जो काम है वो पास्ट में ही समाप्त हो जाता है। क्लियर हुई बात? अब इसको इसकी अगर हम हिंदी की बात करें तो इसमें हिंदी क्या होती है? हिंदी के लिए इसमें आता है हुआ, हुई और हुए। ये शब्द यहां हमें हिंदी में मिलते हैं, हिंदी वाले वाक्यों में मिलते हैं, हुआ, हुई और हुए। क्लियर हो गई बात? एक एग्जाम्पल मैं देता हूं, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। He found his lost purse. He found his lost purse. अब इसमें फ्रेंड्स जो लॉस्ट है ये किससे बना है? वर्ब की थर्ड फॉर्म से बना है, देखें उससे लॉस्ट। दूसरी बात, ये जो हुआ, हुई और हुए, मीनिंग निकल के क्या आता है सेंटेंस का? He found his lost purse, उसको अपना खोया हुआ पर्स मिल गया, खोया हुआ। क्लियर हुई? वो आ गया। और जो काम है वो पास्ट में ही पूरा हो गया, अर्थात जो काम था पर्स को खोने का वो पास्ट में ही कहीं पूरा हो गया, मींस पास्ट में ही कहीं वो काम हो गया और पास्ट में ही वो पर्स कहीं खो गया। और काम क्या करते हैं? ये एडजेक्टिव का काम करते हैं। अब देखें यहां जो पर्स है ये नाउन है, इसको क्वालिफाई कौन कर रहा है? ये लॉस्ट कर रहा है, मींस इसकी विशेषता बताने का काम इस पर्स की लॉस्ट कर रहा है। बात क्लियर हुई आपको? यस फ्रेंड्स, अगर हम पास्ट पार्टिसिपल के यूजेस की बात करें तो हम देखें जो पहला काम है इसका वो क्या है? परफेक्ट टेंस बनाने के लिए इसको यूज होता है, टू फॉर्म परफेक्ट टेंसेस, यानी परफेक्ट टेंस बनाने के लिए हम पार्टिसिपल का, इसका पास्ट पार्टिसिपल का यूज करते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, he has arrived. यहां देखें फ्रेंड्स, अराइव्ड ये क्या है? Past Participle है। बात क्लियर हुई? दूसरा काम ये जो करता है वो क्या काम करता है? यूज्ड एज एन एडजेक्टिव, यानी विशेषण का काम करता है। जैसे मैं कहूं there were some Fallen trees. तो कैसे ट्रीज थे? फॉलन। और फॉलन क्या काम कर रहा है? इस ट्रीज को क्वालिफाई कर रहा है, इस ट्रीज की विशेषता बता रहा है। क्लियर हुई बात? इसके अलावा नेक्स्ट यूज है इसका टू कंबाइन सेंटेंसेस, मींस वाक्यों को जोड़ने के लिए हम इसका यूज करते हैं। वाक्यों को जोड़ने के लिए कैसे यूज करते हैं, एक एग्जांपल से क्लियर हो जाएगा। He enters, he is accompanied by his son, कि वो आया, वो आता है और कैसे आता है, उस अपने बेटे के साथ। तो सेंटेंस को हम कैसे बना सकते हैं? He enters accompanied by his son. तो फ्रेंड्स ये जो अकम्पनीड था ये क्या काम कर रहा है यहां पर? Past Participle का काम कर रहा है। बात क्लियर हुई? इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे Perfect Participle. Perfect Participle होता क्या है, कैसे बनाते हैं इसको और क्या ये रोल प्ले करता है। इसको हम हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाकर बनाते हैं। ये कर, करके और के बाद। हिंदी में अगर हम देखें कर, करके और के बाद, ये यहां इसका मीनिंग निकलता है। और इसमें एक खास बात यह है कि जो कार्य है वो पहले ही समाप्त, पहले ही समाप्त। और अगर ये पैसिव वॉइस में कहीं बन रहा है तो पैसिव वॉइस में हैविंग और हैविंग के बाद बीन लगाया जाता है और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। किसमें? Perfect Participle की हम बात कर रहे हैं यहां। जैसे एक एग्जांपल अगर हम लें, हैविंग फिनिश्ड वर्क ही स्लेप्ट, उसने काम किया, काम करने के बाद वो सो गया। Having finished work, having finished his work he slept. तो ये हैविंग फिनिश्ड क्या काम कर रहा है फ्रेंड्स? ये काम कर रहा है Perfect Participle का। क्लियर हुई बात? अगर मैं कहूं the work Having been finished he went home, कि काम फिनिश करने के बाद वो घर चला गया। तो जब वर्क हैविंग बीन फिनिश्ड, यहां जो ये हैविंग बीन फिनिश्ड आ रहा है, यहां परफेक्ट पार्टिसिपल है, लेकिन काम क्या कर रहा है, ये पैसिव वॉइस का काम कर रहा है। क्लियर? इसका जो यूज है वो क्या है, दो सेंटेंसेज को जोड़ने के लिए इसका हम यूज करते हैं, ओनली टू सेंटेंसेज को ऐड करने के लिए। Clear friends? अब यहां आपने सीखे क्या, Present Participle, Past Participle और परफेक्ट Participle. Present Participle क्या था, Present Participle में क्या था, दो काम चल रहे हैं, एक पहले समाप्त फिर दूसरा शुरू। पास्ट में क्या था, विशेषता बताने का काम कर रहा है। परफेक्ट Participle क्या कर रहा है, यहां पर दो काम, एक पहला पूरी तरह समाप्त, फिर गैप और फिर दूसरा काम शुरू। कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि Present Participle और परफेक्ट Participle में से कौन सा पार्टिसिपल हम यूज करें। कंफ्यूज नहीं होना, कंफ्यूजन से बचने के लिए एक तरीका है हमारे पास। अगर जब दो काम हो रहे हैं और दोनों कामों के बीच में कोई गैप नहीं है, एक काम पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ, दूसरा काम शुरू हो गया, तब क्या है, Present Participle. लेकिन एक काम चल रहा है पूरी तरह समाप्त, फिर दूसरा काम शुरू, तब कौन सा पार्टिसिपल यूज करना है, परफेक्ट Participle. एक एग्जाम्पल देता हूं, बिल्कुल उसी से क्लियर हो जाएगा। जैसे अगर मैं कहूं taking aim the hunter fired, taking aim the hunter fired, निशाना लिया और हंटर ने क्या चला दी, अपनी गन चला दी। निशाना लगाया, निशाना लिया और तुरंत गन चला दी। दोनों में डिफरेंस नहीं है, एक काम समाप्त नहीं हुआ कि दूसरा शुरू हो गया। क्लियर? लेकिन अगर मैं कहूं having taken food, having taken food he went to bed, काम क्या किया, पहला काम खाना खाया, खाना खाने के बाद बेड पर चला गया। जो खाना खाने का काम है वो कैसे, खाना खाया फिर उसके बाद गैप, कैसे गैप, खाना खाया, खाना खा के तुरंत ही नहीं सो गया कोई, उसके बाद क्या किया उसने, हैंड वॉश किए होंगे और उसके बाद आदमी बेड पर गया और सो गया। दोनों में अंतर क्लियर। शोर सुनकर बच्चा जाग गया, शोर सुनकर बच्चा जाग गया, hearing the noise the baby woke up. काम क्या हुआ यहाँ पे, शोर सुना, बच्चा जाग गया, दोनों के बीच कोई गैप हमें नहीं दिख रहा है। सोचे गैप दिखा नहीं दिखा, तो कौन सा पार्टिसिपल, Present Participle. क्लियर। लेकिन अगर मैं कहूं कि having failed in the examination, having failed in the examination he lost his heart, परीक्षा में फेल होने के बाद उसका दिल टूट गया।
परीक्षा में फेल हो गया, उसके बाद की बात है, यानी ये काम पूरी तरह कट, गैप, और फिर कहीं जाके दूसरा काम स्टार्ट। I hope आपको ये क्लियर हुए होंगे, जो हमने यहाँ पार्टिसिपल सीखा ये आपको समझ आया होगा। चलिए और मिलते हैं आगे नेक्स्ट क्लास में कुछ और ग्रामर की नई चीजों के साथ। Thanks for watching.